सब्सक्राइब कीजिए हमारे चैनल को और प्रेस कीजिए इस बेल को ताकि आपको मिल सके हमारी वीडियो सबसे पहले।
एक बलात्कार जिसने कुछ हद तक हमें बलात्कार के बारे में सोचना सिखाया, हमें गुस्सा दिलाया, हमारा दिल दहला दिया। जैसे पूरा भारत, पूरा विश्व एक आवाज में बोल रहा था कि क्यों हुआ ऐसा निर्भया के साथ। लेकिन फिर क्या हुआ? क्या बलात्कार के लिए कोई ऐसा कानून बना कि बलात्कारियों के दिल में खौफ पैदा हुआ? नहीं, क्योंकि एक निर्भया के मरने के बाद हर दिन, हर साल कितनी ही निर्भयाएं बनती जा रही हैं, उन मर्दों की बदौलत जो अपनी काम इच्छा को बस में नहीं कर पाते। वो सोचते हैं कि जबरदस्ती करना कोई पकड़े जाने वाला, कड़ी सजा पाने वाला काम ही नहीं। Third party image reference Mumbai में एक बच्ची के साथ उसका अध्यापक करता रहा जबरदस्ती, और उसके खिलाफ एक नहीं बल्कि पूरी 18 कंप्लेंट्स थीं। लेकिन जिस स्कूल में वो पढ़ा रहा था उसके लिए ये शायद बड़ी बात नहीं थी, क्योंकि न उसे निकाला गया, न उसे पुलिस के हवाले किया गया। मतलब उसे शह मिली और बलात्कार करने की। एक बच्ची को उसके दोस्तों ने बर्थडे पार्टी में बुलाया, उसके कोल्ड ड्रिंक में नशे की दवा मिलाई और उसके साथ गैंग रेप किया। एक लड़की जो घर जाने के लिए बस स्टॉप पर खड़ी थी, उसे एक ड्राइवर ने अपनी गाड़ी में लिफ्ट दी, लेकिन रेप करने के लिए। क्या हो रहा है ये? ये तो बस पिछले कुछ दिनों के केसेस हैं, साल भर के तो अनगिनत होंगे। तो आखिर वो क्या है जो आदमियों को रेप के लिए उकसाता है? अगर कोई भी गलत तरीके से टच करे तो उसका विरोध करना ही चाहिए और पढ़े लिखे समाज को समझना होगा कि लड़की के ना का मतलब ना ही होता है, बेवजह उसमें अपने लिए मौका न तलाशें। कानून का बनना जरूरी है, लेकिन उसे अमल में लाना कहीं ज्यादा महत्वपूर्ण है। सरकार को रेप जैसे अपराध के लिए कानून व्यवस्था को और दुरुस्त करना होगा। खुलेआम शराब पीने और ड्रग्स की तेजी से होती उपलब्धता पर भी नजर रखे जाने की जरूरत है। इन सब से इतर एक औरत को अपने अधिकारों के बारे में जानना चाहिए। किसी को उस वक्त सिर्फ इसलिए बर्दाश्त नहीं करना चाहिए कि वो आपका बॉस या सीनियर है। वो गलत है या सही, इस पर ज्यादा ध्यान दें और गलत को कभी न सहें। अब जरूरी है कि आवाज उठाओ, चुप न रहो और अपने हक के लिए लड़ जाओ, क्योंकि हमें खुद ही अपने बारे में सोचना होगा।
हमारी वीडियो पसंद आए तो लाइक करें और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल बटन को प्रेस करें। आपका हमारी ये वीडियो देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद।